Good morning बच्चों, NRP स्कूल की online class में आपका स्वागत है आप 4th class में आगे हैं, मैं आपको पर्यावरन पढ़ाऊंगी जैसे कि आपने 3rd class में भी पर्यावरन पढ़ा है अब उसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और अपन पर्यावरन पढ़ेंगे जिन बच्चों ने किताबे नहीं ली है या जिनोंने ले ली है उन सभी बच्चों से एक ही निवेदन है कि घर पर रहें, पढ़ाई करें, शुरक्षित रहें, बाहर ना घुमें और जो भी आपको वीडियो में पढ़ाया जा रहा है, उससे सम्मन्दि जो ग्रह कारे दिया जा रहा है, वो जरूर से जरूर करें तो आप लोग अपने मम्मी पापा से कहकर और माता पिता से भी मेरा निवेदन है कि बच्चों को किताबे जरूर दिलाएं चलिए तो आज मैं पाठ एक कक्षा चार का पाठ एक भोजन के तत्व क्या भोजन के तत्व अब भोजन बच्चों आप जानते हो भोजन यानि खाना होता है हमें पोस्टिक बोजन करना चाहिए, बोजन हमारे लिए बहुत जरूरी है, बोजन ही हमारा जीवन है, यानि हमारे जीने के लिए बोजन बहुती आवशक है मैं यहाँ पर आपको किताब से ही संबंदित कुछ पॉइंट लिखके बता रहे हूँ, उसी से पढ़ाऊंगी ताकि आप आसानी से बोजन के बारे में समझ सकें चलिए, शुरू करते हैं मेरे साथ साथ बच्चों बोलना, ताकि आपको किताब पढ़ने का भी अध्यन होता रहे चलो, शुरू करते हैं भोजन अब भोजन हमारे लिए क्या है ये क्या कार्य करता है भोजन से हमारे शरीर को क्या क्या लाब है ये हम पढ़ते हैं बोलो मेरे साथ भोजन मनुष्य की मूल आवशकता है भोजन जो है बच्चों वो मनुष्य की मूल आवशकता है यानि भोजन प्यक्ति के लिए मनुष्य के लिए बहुत ही जरूरी है दूसरा पॉइंट देखो पॉइंट में समझाओंगे ताकि आपको समझने में आसानी रहे भोजन के बिना जीवन की कल्पना असंभव है व्यक्ति के लिए भोजन बहुती जरूरी है जीने के लिए भोजन की आवशकता पड़ती है फिर भोजन के पोशक तत्व वे तत्व होते हैं जो प्राणियों को बिभिन प्रकार के बिभिन प्रकार से तथा बिभिन रूपों में सबल यानी शक्ती तागत बल सबल प्रदान करता है या करते हैं यानी कि भोजन जो है बच्चो वे व्यक्ती को सबल यानी शक्ती उर्जा और जो तागत होती है वो किसे प्रदान होती है भोजन से यानी भोजन जो है वो हमारे सरीर के लिए बहुत ही आवश्चक है भोजन कारे करने के लिए उर्जा और और शक्ती प्रदान करता है भोजन जो है बच्चो वो काम करने के लिए जब हम कारे करते हैं काम करते हैं तो उसके लिए तागत चाहिए शक्ती चाहिए उर्जा चाहिए तो वे हमें बोजन से प्राप्त होती है भोजन के पोशक तत्व निम्न है अब आपको पता है भोजन यानि आप खाना खाते हो तो उसमें हमारे विविन प्रकार के तत्व होते हैं यानि भोजन से हमें क्या के मिलता है और भोजन से हमें क्या के चीजों की आवशकता होती है तो वो तत्व होते हैं यह मैं यहां आगे लिखूंगी आप यहां से देखिए पहला कारवो हाईट्रेट्स दूसरा वसा तीसरा प्रोटीन चोथा विटामिन्स और पाच्वा खनीज लवाण खनीज लवाण ये सबी चीजे हमारे भोजन में अगर होती हैं तो हमें एक पोस्टिक और संतूलिक भोजन प्राप्त होता है जिससे हम स्वस्ट रहते हैं और हमारे काम करने की जो शक्ती होती है वो भी जरूर पूरी होती है हाँ बच्चो जैसा कि मैंने बोड पर पॉइंट में आपको बिल्कुर शौट में कुछ समझाया है बोजन के बारे में बोजन मुन्वशे की मूलाव शक्ता है बोजन के बिना जीवन की कल्पना असंभव है बोजन के पोशक तत्व वे तत्व होते हैं जिनसे हमें बिविन्द प्रकार के जो सवल होते हैं तागत होती शक्तियां होती प्रदान होती हैं इनी सब बातों को अब हम किताब के साथ पढ़ेंगे आप किताब खोल लीजिए किताब मैं यहां से पढ़ रही हूं आप सुनिए उंगली रखिए चलिए मैं शुरू करती हूं आप ढान दिजिए भोजन मनुस्य की मूल आवशक्ताओं में से एक है भोजन की आवशक्ता प्रत्वी के सभी सजीव प्राणियों को होती है भोजन प्राणियों को स्वस्त रखने का महत्त पूर्ण अंग है भोजन के बिना जीवन की कल्पना करना पून तय असंभव है पोशक तत्व वे तत्व होते हैं जो प्राणियों को बिभिन प्रकार से तथा बिभिन रूपों में सबल प्रदान करते हैं ध्यान से सुनना बच्चों ताकि आपको किताब पढ़नी आती रहे यही वे तत्व हैं जो प्राणियों के सरीर को शती ग्रस्त होने से बचाते हैं यह पोशक तत्व हैं अब देखिए आपको यहाँ पर भोजन के थाली दिखाई गई है चित्र में तो देखिए अपने यहाँ पर भोजन के तत्व हैं खनीज लवण है प्रोटीन है कार्व हाइट्रेट्स है दूद और खनीज लवण सबी चीजें हमारे भोजन में दूद और प्रती दिन का खाना सम्मीलित रहता है याद रखिए देखिए बॉक्स बना हुआ है इसको पढ़िए याद रखिए बोजन करने के बाद नीन आने का कारण होता है बच्चों रख्त का पेट की और दोड़ना पेट की और जो रख्त दोड़ता है यानि हमारे सरीर में रख्त का दोड़ान होता है तो हमें नीन आने लगती है कब भोजन करने के बाद आगे देखिए उंग्री रखिए बच्चों भोजन हमें कार्य करने के लिए उड़जा तथा शक्ती प्रदान करता है यहें प्राणियों के समूचित विकास में सहायक है यानि हमारे सरीर के विकास में जो भोजन है वो बहुती आवशक है भोजन के अभाव में यानि भोजन के बिना प्राणियों का विकास अवरुद हो जाता है भोजन हमें अनेक रोगों से भी बचाता है भोजन जो है अच्छा और पोस्टिक भोजन करते हैं तो हमें बीमारिया नहीं होती हैं क्योंकि यह रोगों से लड़ने की शम्ता में व सायता करता है भोजन ही हमें कार्वी सील बनाए रखने में सहायक है ये सभी कार्वे भोजन में पाए जाते हैं पाए जाने वाले पोशक तत्वों के द्वारा ही संभव है भोजन में अने एक ऐसे तत्व होते हैं जो प्राणियों के सरीर को उचित रूप से विक्सित करते हैं यानि हमारे सरीर का जो विकास है हमारे कार्य करने की जो शक्ती है हमें रोबो से लड़ने के लिए ये सभी जो कार्य है वो भोजन करता है इसलिए बच्चों हमें पोस्टिक और बिल्कुल शुद्ध और अच्छा खाना खाना चाहिए ताकि हमारे सरीर का विकास हो हम बीमारियों से रोगों से लड़ सके जैसा कि आप जानते हो इस समय कोरोना की बीमारी चल रही है चारों और कोरोना है तो हमें इससे बचने के लि आपको दूद डेली पीना है फिर आपके जो गरों में जो सब्जियां आती हैं उनको साफ करके अच्छे से धुलकर ममी से कहिए बनाइए और हरी सब्जियां जरूर खाईए आप इन सभी चीजों का अगर आप उपयोग अच्छे से करेंगे तो आप कोरोना जैसी बीमारी इसे बचे रहेंगे हाँ दोकर खाना खाईए खाना खाने के बाद भी आप हाँ दोए ये आपका समय इस समय बहुत ही नाजुक चल रहा है आप इसलिए अच्छे से घर पर रहिए स्वस्त रहिए अब हम कल पड़ेंगे चलो आप किताब हम बच्चों कल पड़ेंगे आग को सुन्दर पेज की और यही काम आपको आज करना है कल आगे किताब पड़ाएंगे